नमस्कार दोस्तों, Apni Post में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि रतन टाटा ने IPL टीम क्यों नहीं खरीदी, जहां एक तरफ रिलायंस और बिरला IPL टीम खरीद चुके हैं। यह बात सुनने में थोड़ी सी अजीब लगती है, लेकिन आपको यह बात जानकर हैरानी होगी कि रतन टाटा का यह मानना है कि मानव निर्माण और उत्थान के लिए अगर पैसे को लगाया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। टाटा ग्रुप ने आज तक कुछ ऐसे काम किए हैं जो मानव निर्माण और मानव उत्थान के लिए बेहद ही सराहनीय हैं। उन्होंने Tata institute of fundamental research खोला, इसके बाद Tata institute of social sciences बनाया गया, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज का निर्माण भी टाटा द्वारा किया गया, national centre for performing arts का निर्माण भी टाटा द्वारा किया गया, टाटा मैनेजमेंट और ट्रेनिंग सेंटर खोले गए जिसमें लाखों लोगों को रोजगार मिला। इसके अलावा टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल लाखों गरीबों का इलाज कर रहा है। खेल में बढ़ावा देने के लिए टाटा ने फुटबॉल एकेडमी का निर्माण कराया और यहाँ तक कि टाटा क्रिकेट एकेडमी भी है। लेकिन उन्होंने कभी भी IPL टीम नहीं खरीदी क्योंकि वह यह मानते हैं कि इतने पैसे से कितने गरीबों का उत्थान किया जा सकता है। टाटा ने अभी हाल ही में 50 million dollar Harvard business school को डोनेट किए हैं और यह डोनेशन नई बिल्डिंग के निर्माण के लिए की गई है। अब आप खुद ही इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रतन टाटा की सोच में और अंबानी की सोच में कितना अंतर है। अंत में बस हम इतना ही कहना चाहेंगे कि भारत में एक ऐसा बिजनेस परिवार अवश्य है जो गरीबों के लिए कुछ सोचता है और वह हर चीज़ बिजनेस मूल्यों के आधार पर नहीं करता। आपकी इस बारे में क्या राय है हमसे अवश्य शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारी प्रेरणा बढ़ाता है। धन्यवाद।